तो नमस्कार, आज हम लोग जानेंगे MS Paint के बारे में। पिछले वीडियो में हम बता चुके हैं MS Paint में कैसे काम करेंगे, कैसे उसमें कौन सा मेनू से कैसे काम होता है, कौन से ऑप्शन से कैसे काम होता है। आज हम आपको लेकर चलेंगे स्क्रीन पे, यानी लैब के रूप में। तो चलते हैं स्क्रीन पे।
तो हम लोग चलते हैं Paint को कैसे स्टार्ट करेंगे। पहला नंबर स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद ऑल प्रोग्राम पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे एसेसरीज पे जाएंगे हम लोग। जाने के बाद यहाँ पे मिलेगा आपको Paint. यह है आपके पास Paint प्रोग्राम। ये हुआ step number one. Step number two पे काम करते हैं हम लोग। यहाँ से प्रोग्राम कर लेते हैं बंद। स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सर्च ऑल प्रोग्राम यहाँ पे, इस पर क्लिक करना है और आपको लिखना है paint, P A I N T, paint. Paint लिखने के बाद यहाँ पे इंटर प्रेस करेंगे, आपका Paint प्रोग्राम खुल जाएगा। Paint प्रोग्राम में पहला ऑप्शन आपके पास यहाँ पे फाइल मेनू। फाइल मेनू में चलते हैं। यहाँ पे न्यू, नया पेज लेने में अगर आप यहाँ पे क्लिक कर दे तो आपको नया पेज देगा। ओपन, सेव किया हुआ पेज को ओपन करने में, यहाँ पे हो गया सेव करने में। जैसे हम यहाँ पे कुछ मैटर बना लेते हैं, यहाँ पे सेव हमारे पास है, यहाँ पे लिए कुछ बना लिए। बना लेने के बाद हम लोग चलेंगे यहाँ पे फाइल पे और आएंगे यहाँ पे सेव पे। सेव पे आएंगे और यहाँ पे नाम लिखेंगे, जो भी है लोकेशन हमारा डेस्कटॉप है, यहाँ पे सेव करेंगे। जैसे हम मान लीजिए यहाँ पे लिखे एच डी, एच डी नाम लिखने के बाद यहाँ से कर लेते हैं सेव। तो यहाँ पे आपको दिखा रहा है कि एच डी नाम से यहाँ पे सेव है। अगर आपको देखना हो तो इसको आप क्लोज कर दे और यहाँ पे आपके पास देखिए एच डी नाम से यहाँ पे फोल्डर बन चुका है। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, इसको हम देखेंगे नॉर्मली। अगर आपको देखना है पिक्चर के रूप में तो यहाँ से ओपन कीजिएगा, आपका पेज दिखाया देखेगा। ये हम अभी बनाए थे, तो हम यहाँ से क्लोज कर लेते हैं और चलते हैं हम Paint प्रोग्राम के अंतर्गत। Paint प्रोग्राम यहाँ पे है, क्लिक किए, Paint प्रोग्राम में आ गए। पहला ऑप्शन यहाँ पे आपके पास जो भी है सेव अभी काम कर लिए। इसके बाद यहाँ पे सेव एज है। सेव एज पे होता है कि क्या चीज़ की जो भी आपका सेव फाइल है, जैसे मान लीजिए कि एच डी नाम से पहले से सेव था, उसको में हम कुछ चेंजिंग किए, जैसे यहाँ पे हम बनाए कुछ और, बना लेने के बाद हम चाहते हैं कि ये एच डी नाम से नहीं अलग नाम से बने, तो यहाँ पे हम सेव एज करेंगे। सेव एज पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे नाम डालेंगे, जैसे यहाँ पे HD C C हम डाल दिए। डालने के बाद यहाँ से कर लिए हम सेव। तो ये हो गया हमारा नया फाइल से सेव। हम यहीं पे जाएंगे और देखेंगे, देखिए एच डी नाम से एक नया जो भी पुराना फाइल बना हुआ था और एक HD C C नाम से नया फाइल बन गया। एच डी पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए पुराना फाइल है आपके पास थ्री स्टार के रूप में, और आपके पास HD C C पे क्लिक कीजिएगा, ये नया फाइल हो गया। तो इस तरह से सेव किए हुए फाइल को सेव एज कर सकते हैं। इसके बाद अगला ऑप्शन यहाँ पे आपके पास प्रिंट करने के लिए, प्रिंट करने के लिए पेज सेटअप करने के लिए प्रिंट प्रीव्यू। पिछले वीडियो में हम आपको बता चुके हैं कि प्रिंट से छापने का काम होता है, पेज सेटअप से पेज को सेट करते हैं, प्रिंट प्रीव्यू से प्रिंट करने से पहले हम देखते हैं कि हमारा जो पेज है कैसा प्रिंट हुआ, कहीं से कट तो नहीं रहा है, ये सब सारी चीज़ हम देख रह सकते हैं।
अगला ऑप्शन इसके बाद है प्रिंट के बाद यहाँ से फ्रॉम स्कैन और कैमरा। अगर आपके सिस्टम के साथ वेब कैमरा या स्कैनर लगा हुआ रहेगा तो यहाँ से आप स्कैन करके किसी भी मैटर को आप यहाँ पे डिजिटली आप ला सकते हैं। सेंड इन ईमेल, इंटरनेट के द्वारा ईमेल भेजने में। सेट ए डेस्कटॉप बैकग्राउंड, इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपका डेस्कटॉप बैकग्राउंड में ये मैटर आपका लग जाएगा। यहाँ से मिनिमाइज करके हम आपको दिखाते हैं, देखिए ये है हमारा डेस्कटॉप, यहाँ पे आपके पास लग गया है। फिर से हम चलते हैं Paint प्रोग्राम में क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपके पास से सेट डेस्कटॉप बैकग्राउंड कर लेने के बाद आपके पास प्रॉपर्टीज, तो प्रॉपर्टीज पे क्लिक कीजिएगा तो पेज से जुड़ा हुआ यहाँ पे मैटर दिखाएगा। यहाँ पे यूनिट जो है स्केल का है, इंच में है कि सेंटीमीटर में है, क्या चीज़ भी यहाँ पे सेट करेंगे। पेज जो दिखा रहा है कलर में दिखा रहा है कि ब्लैक एंड व्हाइट में, जैसा आपको है, वाइट क्या है, हाइट क्या है, यह सब सारा चीज़ सेट करके यहाँ से ओके कर लेंगे हम। अगला ऑप्शन यहाँ पे है, इसके बाद एग्जिट, एग्जिट पे क्लिक कीजिएगा, Paint प्रोग्राम से आपको बाहर निकाल कर रखते हैं। हम लोग क्या पढ़ना है यहाँ पे होम मेनू के बारे में। होम मेनू में कट कॉपी पेस्ट, यहाँ पे कुछ मैटर बना हुआ है, हम यहाँ से और कुछ मैटर बना लेते हैं। बना लेने के बाद जितना हम मैटर चुनेंगे उस मैटर को हम कट कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम इतना चुने, चुनने के बाद अगर कट पे करते हैं तो यहाँ से मैटर खत्म हो जाएगा। लेकिन अब जितना बार हम पेस्ट करेंगे उतना बार मैटर वो आते रहेगा। एक मैटर आया, फिर पेस्ट करेंगे, फिर आएगा, जितना बार मतलब हम चाहते हैं उतना बार पेस्ट करेंगे वो आते रहेगा। लेकिन दूसरा रूल कहता है यहाँ पे कॉपी, जितना आप चुना हुआ है, जैसे मान लीजिए कि ये मैटर हम चुने, चुनने के बाद कॉपी करते हैं अगर, तो ये मैटर मिटेगा नहीं, लेकिन अब जितना बार पेस्ट करेंगे उतना बार मैटर अब आते रहेगा। तो ये फर्क होता है कट और कॉपी में। कट कीजिए या कॉपी कीजिए, पेस्ट से आप पुनः उसको ला सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे है सेलेक्ट, सेलेक्ट जैसे करना है आपको, सेलेक्ट में भी टाइप अलग मिलेगा, रेक्टेंगल से फ्री करना है। रेक्टेंगल में क्या होता है कि आयताकार चुनेगा, जो भी मैटर चुनेगा आयताकार। अगर इसी पे आप क्लिक करके यहाँ से लेते हैं फ्री हैंड, तो आप चुन सकते हैं कि जितना जितना आपको चाहिए। जैसे हम यहाँ पे माउस को लेफ्ट क्लिक दबाएं और इसको हम घुमा रहे हैं माउस को पकड़ कर, तो हम इतना ही को अब यहाँ से चुन सकते हैं। इसको जहाँ पे रखना वहाँ पे आप आसानी से रख सकते हैं। तो इस तरह से अभी आप चुन सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो भी ऑल सेलेक्ट भी कर सकते हैं, ऑल सेलेक्ट करना तो ऑल सेलेक्ट, यहीं पे ऑप्शन देगा आपको, डिलीट करना है तो डिलीट कर सकते हैं, मिटाना है तो मिटा, इस पर क्लिक कीजिएगा, मिट जाएगा सारा मैटर। हम यहाँ पे थोड़ा प्रेस कर देते हैं, कंट्रोल जेड से पीछे चले जाते हैं, अंडो का काम। अंडो आपको देखिए यहाँ पे दिखेगा अंडो और ये आपको दिखेगा रीडो, आगे लेकर जाएगा। देखिए सबसे लास्ट में हम लोग मिटाए थे मैटर को और यहाँ से हम पीछे लेके चले जाएंगे, इस तरह से हम पीछे जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे आपके पास है क्रॉप, तो जितना मैटर चुना हुआ रहेगा, सॉरी यहाँ पे क्लिक किए, अब यहाँ पे हम चुने, जो भी चुने मैटर, अगर चाहते हैं कि ये मैटर रहे बाकी सब मैटर मिट जाए तो यहाँ से कर लेंगे क्रॉप। अब यहाँ से पेज देखिए क्रॉप हो गया, पेज को यहाँ पे कर लेंगे बड़ा थोड़ा, आपके पास पेज बड़ा हो गया, आपके पास देखिए ये मैटर बच गया, बाकी सब मिट गया। यहीं से क्या करते हैं कि अगर फोटो लाना हो Paint में तो आसानी तरीका यहाँ पे है, पेस्ट पे जाइए, नीचे वाला पॉइंट पे क्लिक करेंगे, पेस्ट फ्रॉम पे जाएंगे।
पेस्ट फ्रॉम पे जाने के बाद हम यहाँ पे डी में जाएँगे, जहाँ पे आपका फोटो लगा हुआ है, आपके सिस्टम में फोटो, जो भी फोटो है फोटो को हम चुनेंगे और चुनने के बाद उसको हम लाएंगे। जो भी फोटो हम यहाँ पे जैसे मान लीजिए कि ये फोटो चुने, ओपन किए और यहाँ से फोटो आया। फोटो का साइज जो भी है पॉइंट चारों साइड देगा आपको। पॉइंट को पकड़ना है, छोटा बड़ा आप आसानी से उसको कर सकते हैं। पॉइंट पकड़ में आ जाएगा तो उसको छोटा बड़ा कर लेंगे ऐसा। देखिए इस फोटो हो गया छोटा। अब इसको छोटा कर लेने के बाद यहाँ पे फायदा ये है हमारे पास, जैसे इसको रिसाइज सेट करना है, साइज ये तो डायरेक्ट हम कर लिए माउस के माध्यम से बड़ा छोटा, यही चीज़ करना है आपको रिसाइज, तो यहाँ से रिसाइज पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ये अपने आप में अभी 100% है, तो इसको हम बड़ा करना है तो बढ़ाएंगे 100% से, अगर घटाना है तो कम करेंगे। जैसे हम यहाँ पे तो देखिए 200%, यहाँ पे 200% यानी इससे डबल, तो यहाँ पे साइज देखिए बड़ा हो गया। अगर फिर पुनः यहाँ पे आ जाते हैं तो अब तो ये 100% में कन्वर्ट हो गया। अब इसको कन्वर्ट करना है तो हमको छोटा में, तो 50% देंगे तो इसका आधा फोटो आ जाएगा। देखिए ये हो गया आपका 50% में। अब फिर यहाँ पे अपने आप में रूप ले लिया 100% का, फिर यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे डालेंगे, जैसे हमको चाहिए फिर 50%, इससे भी आधा हो जाए, तो इस तरह से छोटा करेंगे। इसके बाद यहाँ पे रोटेट है, घुमा सकते हैं आप 90 डिग्री में, कैसा घुमाना चाहते हैं आपके ऊपर है। यहाँ पे 80 डिग्री में घुमा सकते हैं, 80 डिग्री में पुनः वैसे ही भेज सकते हैं। आप दाएं बाएं भी कर सकते हैं, जैसे ऊपर नीचे तो ये हो गया आपके पास, लेकिन दाएं बाएं भी यहाँ से आप कर सकते हैं, दाएं हो गया। अगर हम इसको कर लेते हैं ऐसे तो देखिए आपका ये पिक्चर हमको एक यहाँ रखते हैं, इसको कर लेते हैं कॉपी, कॉपी करने के बाद पेस्ट कर लेते हैं एक और पिक्चर। देखिए अब ये हो गया। हमको चाहिए कि ये सर जो है इधर चाहिए, तो हम यहाँ पे आएंगे और यहाँ से कर लेंगे हॉरिजॉन्टल। देखिए ये हो गया चेंज हमारे पास। इसको हम सटा लेते हैं, थोड़ा अलग लुक लिख देने के लिए मिल जाएगा मिरर टाइप पे। इसको हम सेट कर लेंगे अच्छा से, सेट करने के बाद छोड़ देंगे। देखिए मिरर टाइप पे देखने के लिए मिल गया आपके पास। इसके बाद आपके पास छह टूल है। छह टूल में पहला नंबर है पेंसिल टूल। पेंसिल टूल कहता है कि जो भी आप हमारे जैसे पेंसिल पेन से लिखते हैं उस तरह से आप माउस को क्लिक करके कुछ लिख सकते हैं। जैसे हमको यहाँ पे लिखना है HD computer, तो यहाँ पे हम लिए और यहाँ पे लिखे ऐसे HD computer जो भी लिखना है, यहाँ से इस तरह से आप लिख सकते हैं पेंसिल के माध्यम से। उसका मोटा पतला करना हो साइज तो यहाँ से मोटा कर सकते हैं और यहाँ पे मोटा होगा, पतला कर सकते हैं। अगर और हैवी मोटा करना हो तो कंट्रोल के साथ प्लस प्रेस कीजिएगा, ये बड़ा हो जाएगा और मोटा हो जाएगा। देखिए हैवी हो गया। और कंट्रोल के साथ माइनस प्रेस कीजिएगा तो ये छोटा हो जाएगा यानी पतला हो जाएगा। देखिए किसी भी टूल की साइज बड़ा करना हो तो कंट्रोल प्लस से बड़ा कर सकते हैं, कंट्रोल माइनस से हम छोटा कर सकते हैं। यहाँ पे हो गया फिल कलर। देखिए ये बाल्टी की तरह जो है फिल कलर कहता है कि जो कलर वन में कलर चुनिएगा आप, जैसे कलर वन में यहाँ पे आ गया, इसको आप भर सकते हैं, क्लिक कीजिए उसमें कलर आ जाएगा। इस तरह से हम कलर भर सकते हैं। बाहर में भी भरना हो तो बाहर में भी देखिए बंद क्लोज एरिया है, भर दिया। बाहर में क्लिक करते हैं तो देखिए पूरा मैटर में चला जाता है। हम यहाँ से थोड़ा अंडो कर लेते हैं, यहाँ से ऑप्शन पे पीछे भागते हैं।
इसके बाद है यहाँ पे ए टेक्स्ट टूल। टेक्स्ट टूल से क्लिक करके आप कीबोर्ड के माध्यम से कुछ लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। लिखने के उपरांत जो भी आपको सेटअप करना है, साइज क्या रहेगा, क्या बोल्ड रहेगा, इटालिक रहेगा, बड़ा रहेगा, छोटा रहेगा, ये सब सारे मैटर को आप सेट कर सकते हैं। कैसा क्या करना है इसे यहाँ पे छोड़ देंगे। इसके बाद हम अगला ऑप्शन, यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है इरेजर। इरेजर का काम होता है मिटाने में। इसका साइज अगर बड़ा छोटा करना है तो अभी पिछले बार बताएं हम कंट्रोल प्लस से बड़ा कर सकते हैं और कंट्रोल माइनस से छोटा। इससे फायदा ये हुआ कि आप रबड़ की तरह मिटा सकते हैं। माउस के लेफ्ट क्लिक को दबाना है और रगड़ते रहना है माउस को, आपका मिटते रहेगा आपके पास। इस तरह से हम मैटर को मिटा सकते हैं। ये हो गया इरेजर टूल का काम। इसके बाद अगला ऑप्शन यहाँ पे है कलर पिकर। कलर पिकर का काम होता है कि जैसे आपको यहाँ पे कोई वैसा रंग भरना है जो इसका चेहरा का रंग है, तो यहाँ पे हम क्या कर लेंगे, इसको पकड़ेंगे और चेहरा पे क्लिक कर देंगे। ये हम पकड़े और यहाँ पे चेहरा पे क्लिक करिए। जैसे हम ले लेते हैं यहाँ पे ये पीछे वाला कलर, क्लिक किए, देखिए वैसा कलर यहाँ पे आ जाएगा। जो आप इसको पकड़िए उस पर क्लिक कीजिए, क्लिक करने के बाद यहाँ पे वैसा कलर आ जाएगा। अब यहाँ से Paint बुकेट पकड़िए और यहाँ पे भर दीजिए, जैसा कलर आप चुने थे वैसा ही कलर यहाँ पे भर जाएगा। इसके बाद यहाँ पे मैग्नीफायर, मैग्नीफायर पे क्लिक कीजिएगा तो आप यहाँ से लेफ्ट क्लिक से बड़ा कर सकते हैं पेज को और राइट क्लिक से छोटा कर सकते हैं, देख सकते हैं। केवल ऐसा नहीं पेज को सेट करना है, केवल देखने में काम होता है, बड़ा कर सकते हैं और छोटा कर सकते हैं, पेज का साइज वही रहेगा आपके पास। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन है आपके पास, थोड़ा इसे बड़ा कर लेते हैं। अगला ऑप्शन यहाँ पे ब्रश। जो भी आप जैसे यहाँ पे कलर लिए, हम कलर भर रहे हैं, देखिए प्योर कलर आ जा रहा है। अब इसका हम क्या करेंगे, ब्रश चेंज कर देंगे। ब्रश चेंज करने से ब्रश यानी स्टाइल इसका चेंज हो जाएगा। क्लिक कीजिएगा, देखिए अब कैसा आ रहा है सर, डिजाइन में अलग आ रहा है। कंट्रोल प्लस से इसको बड़ा कर लेंगे। बड़ा करने के उपरांत यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए अलग टाइप का ब्रश हो गया। अब क्लिक करने से ऐसा नहीं कि पूरा में रंग भर देगा आपको, ऐसा मैटर नहीं है। अब जनरली ब्रश हो गया, अलग अलग ब्रश है, जो भी ब्रश लीजिए अलग अलग, देखिए भरने का तरीका ही अलग चेंज कर दिया। तो यहाँ पे जनरली आपका जो भी काम करना है आप ये ले सकते हैं, आप काम कर सकते हैं। ब्रश अलग अलग टाइप का है, ये लीजिए, देखिए ये अलग ब्रश हो गया, अलग ही मैटर प्रिंट कर रहा है, यहाँ पे भर रहा है अलग ही रूप से। इस तरह से ब्रश को हम चेंज कर लेंगे, जो भी चेंज करना हो उसे। इसके बाद यहाँ पे शेप हो गया आपके पास, इस पर क्लिक कीजिएगा और दो तीन ठो शेप मिलेगा आपको, जो शेप लेना हो बनाना हो उस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आप आसानी से बना सकते हैं। इधर पे दिख नहीं रहा है, कारण क्या है कि इधर में कलर वही है और लाइनिंग भी वही बना रहे हैं हम, तो यहाँ से कलर थोड़ा चेंज कर दे, देखिए अब ब्लैक ब्लैक दिख रहा है आपको। तो इस तरह से हम बना सकते हैं। इसके अगला नंबर यहाँ पे आपके पास है आउटलाइन। आउटलाइन क्या कहता है कि जो भी आप शेप बनाएं उसका किनारा कैसा रहेगा, किनारा को थोड़ा हम पहले मोटा कर लेते हैं, कंट्रोल प्लस से और मोटा हम कर सकते हैं।
आपके थ्योरी के क्लास में बताया जा चुका है कि प्लस से बड़ा होता है और माइनस से छोटा होता है। अब यहाँ से आउटलाइन को हम चेंज करेंगे। देखिए अलग अलग डिजाइन में आउटलाइन हमारा चेंज हो रहा है। चेंज हो जाने के बाद यहाँ पे आएंगे और फिल का मैटर चेंज करेंगे हम कि फिल कैसा होना चाहिए, कलर क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। अलग अलग देखिए डिजाइन में यहाँ पे फिल कलर हो रहा है। सॉलिड कलर कर दिए, अगर इसमें कोई कलर भरेगा तो यहाँ पे सॉलिड कलर भराएगा। देखिए अगर यही मैटर हम चेंज रखते, जैसे हम दूसरा शेप बनाते हैं, दूसरा शेप बना लेने के बाद यहाँ पे देखिए और इसका हम फील थोड़ा कर लेते हैं ऑयली टाइप पे, तो यहाँ पे कोई अगर कलर भरेगा आपका जो भी है, देखिए यहाँ से कलर ले लिए और यहाँ से भर रहे हैं हम, देखिए कलर अलग अलग थोड़ा टाइप से भराएगा। तो इस तरह से आप कलर चेंज कर सकते हैं, भर सकते हैं। यही चीज़ आप पहले से भी डिसाइड कर सकते हैं, जैसे ऐसे शेप बनाए हम और ये जो कलर बीच में यहाँ से डिसाइड कलर टू पे जाएंगे, कोई भी कलर लेंगे वैसा ही कलर के भराएगा। देखिए अलग अलग टाइप से आ रहा है, तो जैसा आप लेना चाहते हो वैसा आप सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे साइज, साइज पहले से भी कर रहे हैं आप, साइज छोटा बड़ा जो भी करना है। कलर वन कहता है कि फोरग्राउंड कलर यानी ऊपर से पेंटिंग करने का काम है तो कलर वन का काम होता है। अगर नीचे से काम है तो कलर टू का। जैसे इरेजर हम मिटाएंगे, मिटाने के बाद हमारा पीछे में कैसा पेज दिखना चाहिए, जैसे व्हाइट जनरली रहता है तो यहाँ से मिटाइएगा तो व्हाइट दिखेगा। अगर यही चीज हम यहाँ से नीला कर दिए, अलग कलर कर दिए थोड़ा, तो यहाँ पे देखिए कलर अलग हो गया। तो इस तरह से आप इरेजर का भी टूल का काम कर सकते हैं। कलर वन ऊपर से कलर करने में, कलर टू अंदर से कलर करने में। जैसे मिटाएंगे यहाँ से, मिटाने के बाद पीछे में कैसा दिखना चाहिए, यहाँ पे कलर आपको पसंद पड़े तो लीजिए, नहीं तो और यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप ले सकते हैं। अब यहाँ पे हम लोग चलेंगे व्यू मेनू के अंतर्गत। व्यू मेनू में आए, यहाँ पे देखिए जूम इन जूम आउट सौ परसेंट, यानी पेज को बड़ा करके देख सकते हैं, पेज को छोटा करके देख सकते हैं, नॉर्मल, ना ही बड़ा और ना ही छोटा के रूप में। रूलर दिखेगा या नहीं, यस पॉइंट को हटाइए, नहीं दिखेगा। देखिए स्केल आपका छिप गया, यहीं पे क्लिक कीजिएगा स्केल आपको दिखेगा। गाइडलाइन पे लाइएगा तो देखिए टेबल टेबल के आकार में दिखा दिया आपको और यहीं से टेबल आपका छिपेगा। इस तरह से स्टेटस बार नीचे में देखिए आपके पास जो जूम एरिया है, जूम एरिया यहाँ पर दिखा रहा है कि जूम एरिया रहेगा या नहीं रहेगा। इसको स्टेटस बार से हटा सकते हैं, देखिए आपका हट गया और यहीं से ला भी सकते हैं। तो इस तरह से शो और हाइड करा सकते हैं रूलर को, स्केल को। टेबल लाना हो जिसे गाइडलाइन बोलते हैं computer के लैंग्वेज में, इसको बोलते हैं स्टेटस बार जो नीचे में होता है। ये लेफ्ट राइट करने के लिए देखिए ये, ये आपका स्टेटस बार है। इसके बाद फुल स्क्रीन का ऑप्शन देता है। फुल स्क्रीन कहता है कि जो भी आपका मैटर बना हुआ है उसको फुल स्क्रीन में आप देख सकते हैं। देखिए ये हुआ आपका फुल स्क्रीन में। तो यहाँ पे होता है Paint समाप्त। हम लोग पढ़े यहाँ पे जनरली डबल क्लिक करते हैं और आ जाते हैं पीछे में फाइल मेनू पढ़े। यहाँ पे आपके पास होम हुआ, यहाँ पे व्यू हुआ। अब हम लोग अगले वीडियो में जानेंगे कि कैसे और एडवांस काम करते हैं।
I hope you कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। MS Paint में कैसे काम करेंगे हम दो तरीका से आपको बता चुके हैं, एक प्रैक्टिकल के रूप में और एक थ्योरी के रूप में। अब इसके बाद जो भी आपको दिक्कत हो आप कमेंट सेक्शन में लिखें। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।